वेलकम बैक ये स्टूडेंट्स और कॉंबिनेशनल लॉजिक सरकिट जो हम देख रहे थे उस स्रीज में हम हाफ एडर, हाफ सब्ट्रेक्टर, फुल एडर, फुल सब्ट्रेक्टर देख चुके हैं अब नेक्स्ट जो हम देख रहे हैं तैस्स मल्टिप्लेक्सर तो आज हम ब तो ये भी आपका एक कॉंबिनेशनल लॉजिक सरकिट है और यहां पर जो हमारे पास होते हैं वो आपको जो ध्यान में देना है कि हमारे पास कुछ इंपूट लाइन्स होती हैं कुछ सिलेक्शन या फिर कंट्रोल लाइन्स होती हैं और सिफ एक आउटपूट लाइन होता तो ये जो आपकी इंपूट लाइन्स होंगी ये टू की पावर्स में चलेंगी हमेशा तो मैक्जिमम टू की पावर एन डेटा इंपूट लाइन्स ठीक हैं तो डेटा इंपूट की यदि हम बात करें तो कितना होगा टू की पावर एन तो यहां हम एन को टू ही लेके चल 4 is to 1 4 यहां मतलब input lines and 1 is output line और यह जो दू है इनको control signal या फिर selection signals कहते है चीक है तो यह अपना multiplexer है अब यदि इसके corresponding हमें circuit बनाना है तो हम पहले यहां पर बना लेते हैं इसके truth table तो यहां पर जो हमारे control signals है वो कौन से है S0, S1 और यहां पर हमारा जो y है उसमें हम इनमें से कौन selected होगा यह हम देखेंगे तो जब भी हमारे पास में दो control signals हैं तो इनकी value तो 0 होगी या फिर 1 तो मैं यहां पर लिख देती हूं तो इसमें यह देखें तो हमारे पास 2 के जो possible combinations थे वो थे 4 0 0 0 1 1 0 1 1 अब जब 0 0 हम input देंगे तो case line की corresponding output select होगा i0 इसलिए हमने y में जो output है इसमें i0 ऐसे जब 0 1 का combination मिलेगा तो इनमें से कौन output पड़ जाएगा i1 similarly i2 and i3 अब यदि हमचे कहा जाए कि हमें क्या बनाना इसका logic circuit तो हम इसके logic circuit में क्या करेंगे इन यह जो terms है इनके fundamental products को find कर लेंगे तो हम यहाँ पर बना लेते हैं तो यहाँ पर जो अपना S0 है उसको ले लेते हैं और जब हम इसको not gate पर दे देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा S0 bar इसे ही S1 और जब इसको not पर दे देंगे तो S1 bar अब यदि हम बात करें तो देखिए I0 के लिए हमें क्या लेना है S0 की value 0 और S1 की value भी 0 क्योंकि हम fundamental product की बात कर रहे हैं इसलिए जब भी 0 मिलेगा तो हम उसका compliment लेंगे ठीक है तो यहां से हमने लिया I1 sorry I0 और यहां पर इन दोनों के क्या ले लिया हमने compliments तो यहां पर ले लिया S1 bar इन तीनों की क्या करवा है हमने ending क्यों क्योंकि fundamental product ले रहे हैं ठीक है दूसरा क्या था I1 I1 के लिए हम क्या लेने वाले हैं I1 के case में S0 है 0 मतलब इसका compliment और यहां आपका as it is तो S0 और क्या लेना है I1 यह है I1 और S0 का bar और S1 as it is इन तीनों की ending करवा दिया ठीक फिर S0 की अब थर्ड है किसके साथ I2 के साथ तो यह I2 I2 के साथ में S0 1 है तो बिना बार के ले लेंगे इसको और S1 का बार ले लेंगे अब क्या है इसमें क्या है इन दोनों में दोनों की value 1 है तो हम बिना compliment के इनको ले लेंगे अब क्या है यहाँ पर output में high cup मिल रहा है जब यह वाले combinations मिल रहा है क्योंकि अगर यह मिला तो यह select होगा तो इसे यह दि select करना है तो क्या करेंगे हम यहाँ पर यह लिया अब हम इन सब को क्या कर दें सब की all the thing do जब हम चाह रहे हैं कि इन में से यदी एक भी यहां पर हाई मिले यहां या कहीं पर एक भी वैल्यू में यहां मिलता है तो आउट्पुट आपको हाई मिले ठीक है को हम इन-पूक्त लाइन्स को 16 भी कर सकता है 8 बहीं कर सकता है 8 इस्टो वन काıllंक माना सकते हैं ऐस्टोवन के का होगा एं की वल्यूं का है कि थ्री मतलब यहां पर मिलेंकों कॉन्ट्रोल सिग्नल थे यहां पर तीन कंट्रोल सिगनल से बनें तो उस के समular को क्या करना है fundamental product निकालना है और उसके corresponding यहाँ पर output देखना है so I hope आपको multiplexer का यह समझ में आया होगा multiplexer का नाम multiplexer इसी लिए है क्योंकि यह many to one ले जाता है मतलब हम इसको समझ सकते हैं कि एक bus का यदी example ले हम real life example कि एक bus रहती है ठीक है उस bus में बहुत सारे passengers बैठते हैं और हम जिस passenger का stop आयेगा वह वहाँ पर उतर जाएगा ठीक है तो वही चीज थी कि जिसका combination आयेगा वह finally select होके output पर मिलेगा यदी यह वाला case होता तो output में i0 मिलता यदी यह वाला case होता तो output में आपको i1 मिलता ठीक है तो वही चीज है नेक्स्ट वाले वीडियो में हम देखेंगे D multiplexer को and I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी यदी वीडियो समझ में आई है तो इसे like भी करें and channel subscribe यदी नहीं किया है तो चैनल जरूर subscribe करें thank you guys